नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। जौनपुर में भीषण दुर्घटना की खबर सामने आई है, जिसके चलते जीप और कंटेनर में टक्कर हो गई। साथ ही आपको बता दें कि इस दौरान जीप सवार एक व्यक्ति की मौत हो गई है, जबकि सत्रह लोग घायल बताए गए। गौरतलब है कि घायलों में सभी नाबालिग बच्चे शामिल हैं और इसी के साथ साथ सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। दुर्घटना देर रात की बताई गई, जहां बारातियों को लेकर वापस लौट रही थी ये जीप और गलत लेन पर गाड़ी चलाने के कारण यह हादसा हुआ। साथ ही आपको बता दें, ये पूरा मामला बक्शा थाने के खनसेपुर के बताया जा रहा है। और खबर दिल्ली के मेहरौली से है, जहां पर कोविड वैक्सीन लोन के लिए दिए गए आवेदन करने पर आदमी को कम से कम चार हजार रुपए का नुकसान हो जाता है। मेहरौली निवासी रोहन कपूर को एक एसएमएस मिलता है, जिसमें उन्हें कोविड की तीसरी डोज के लिए लोन और एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए एक लिंक के बारे में बताया गया। रोहन ने जैसे ही उस लिंक पर क्लिक किया, वो ऐप फोन में इंस्टॉल हो गया और इसके बाद रोहन ने ऐप पर अपना पैन और आधार डिटेल अपलोड किया। सोशल मीडिया सेल के अधिकारियों ने कहा है कि 28 मई को निवासी की शिकायत पर आधार पर एक प्राथमिकी दर्ज की गई थी, जिस पर कथित तौर पर कोविड की तीसरी डोज के लिए लोन आवेदन करने के बाद जबरन पैसे मांगे जा रहे थे। प्राथमिकी भारतीय दंड संहिता की कई धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया और रोहन के अनुसार उसे चार हजार दो सौ रुपए का लोन मिलने के चार दिन बाद उसे कथित तौर पर लोन के तीन गुना पैसे की मांग करने के लिए धमकी भरे कॉल आने लगे। फोन पर उसे कहा गया कि अगर पैसे नहीं भेजे गए तो उसकी फोटो को वायरल कर दिया जाएगा। तो वहीं पता चला है कि उसके कुछ जानने वालों को ऐसी तस्वीरें भी मिली और रोहन द्वारा पैसे वापस करने के बाद भी कॉल आ रहे थे। दरअसल अधिकारियों का कहना है कि national cyber crime reporting portal के माध्यम से धोखाधड़ी वाले ऐप को 45 अन्य शिकायतें भी दर्ज की गई। और जहां एक तरफ यूपी के कई हिस्सों में जुम्मे की नमाज के बाद हिंसक प्रदर्शन देखने को मिला, वहीं दूसरी ओर औरैया में शासन की मंशा के अनुरूप पुलिस अधीक्षक ने शांतिपूर्वक जुम्मे की नमाज अदा करवाई है। यहां जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक द्वारा पैदल गश्त करके मार्च निकाला गया और पुलिस अधीक्षक ने पूरे दिन में दो बार पैदल मार्च किया है। यहाँ पर सकुशल जुम्मे की नमाज अदा करवाई गई और पुलिस बल के साथ सबसे आगे चल रहे पुलिस अधीक्षक की कदम से कदम मिलाकर चल रहे पुलिस कर्मियों के बूटों की धमक से सड़क हिल उठी। बता दें आपको कि इसी धमक ने किसी भी प्रकार की गड़बड़ी फैलाने वालों को भी कपा दिया। जानकारी के लिए बताते चलें कि सदर कोतवाली क्षेत्र के सुभाष चौक, खानपुर चौराहा, लेडीज मार्केट और इंडियन ऑयल की तरफ से ये पुलिस मार्च निकाला गया है।
जैसे कि आज आपको पता है, फ्राइडे को लेकर के सतर्कता पूरे प्रदेश में बरती जा रही है। उसी को दृष्टिगत रखते हुए, शुक्रवार को दृष्टिगत रखते हुए कुछ शहरों में हिंसा हुई है, छुटपुट हिंसा हुई है और उसको दृष्टिगत रखते हुए हम लोग अपने औरैया जनपद में सभी ऐसे इलाकों में गश्त कर रहे हैं, पेट्रोलिंग कर रहे हैं लगातार, ताकि कानून व्यवस्था की स्थिति उत्पन्न ना हो और लोगों में सुरक्षा का एहसास हो। इसी को लेकर के आज हमारी अलग अलग थाना क्षेत्रों में अलग अलग पेट्रोलिंग पार्टी इस समय लगातार गश्त कर रही है। सभी सीओ, एडिशनल एसपी और मैं स्वयं, हम लोग सब लोग फील्ड पर हैं और पूरी।
और बिहार के पूर्णिया में एक बड़ा हादसा हो गया है। यहाँ पर एक गाड़ी के तालाब में गिरने से आठ लोगों की मौत हो गई और जानकारी के मुताबिक यह हादसा पूर्णिया जिले के कांजिया गाँव में हुआ है। पुलिस के मुताबिक पूर्णिया जिले के कांजिया गाँव में कल देर रात को एक गाड़ी तालाब में गिरने से आठ लोगों की जान चली गई है। सभी आठ शव बरामद कर लिए गए और जानकारी के मुताबिक ये सभी लोग ताराबाड़ी से आ रहे थे, किशनगंज जा रहे थे ये लोग और हादसे में दो लोगों को सुरक्षित बचा लिया गया। सभी शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। बताया जा रहा है कि ये सभी लोग बेटी की शादी का तिलक कर वापस लौट रहे थे। पूर्णिया जिले के कांजिया गाँव के पास यह हादसा उस वक्त हुआ जब कुछ लोग अपनी गाड़ी से बेटी की शादी का तिलक कर लौट रहे थे। इस हादसे में आठ लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि ये सभी लोग बेटी का तिलक करने के लिए ताराबाड़ी गए थे। तो वहीं आपको ये भी बता दें कि इस दौरान जिला किशनगंज लौट रहे थे ये लोग, इसी दौरान रास्ते में यह हादसा हुआ। पूर्णिया जिले के कांजिया गाँव में हादसे की जानकारी मिलने के बाद भारी संख्या में ग्रामीण घटनास्थल पर पहुँच गए और स्थानीय लोगों ने तुरंत ही पुलिस को भी सूचना दी। सूचना के बाद पुलिस और एंबुलेंस मौके पर पहुँचे और सभी शवों को उसमें रखकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। फिलहाल हादसे में जान गंवाने वाले सभी लोग किशनगंज जिला के रहने वाले बताए गए। बढ़ते अगली खबर की ओर। जांजगीर चांपा जिले के ग्राम पंचायत पिरहिंद में 60 फीट के गहरे बोरवेल में एक बच्चा गिर गया है। यहाँ आपको बता दें कि इस बोरवेल में गिरकर एक 10 साल का मासूम बच्चा राहुल फंस गया है। विगत 15 घंटों से बोरवेल में फंसे मासूम बच्चे को सुरक्षित निकालने की कोशिश लगातार जारी है। और छत्तीसगढ़ में आपको बता दें कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी जिला प्रशासन को सुरक्षित इस बच्चे को बाहर निकालने के निर्देश दिए। आपको बता दें कि जांजगीर चांपा जिले में बच्चा बोरवेल के गड्ढे में गिर गया है, जिसके बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मामले का संज्ञान लेते हुए बोरवेल में गिरे बच्चे को सुरक्षित निकालने के लिए अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए। इस हादसे की जानकारी मिलते ही मौके पर प्रशासनिक अमला मौके पर मौजूद है और बच्चे को बोरवेल से निकालने के लिए खुदाई भी की जा रही है। साथ ही साथ ऑक्सीजन की कमी ना हो, इसके लिए पाइपलाइन की मदद से ऑक्सीजन सप्लाई की गई और मिली जानकारी के अनुसार बच्चा खेलते हुए पास के इस बोरवेल के गड्ढे में जा गिरा है। बता दें कि इसकी जो बोरवेल के आपको बता दें कि 60 फीट गहराई है और इसी में गिरने की वजह से बच्चे की रोने की आवाज सुनकर परिजनों को घटना की जानकारी मिली, जिसके बाद परिजनों ने पुलिस को हादसे की जानकारी दी है और मौके पर कलेक्टर, एसपी, अपर कलेक्टर, जिला पंचायत सीईओ, एसडीएम और कई अधिकारी उपस्थित हैं। और यूपी में विधान परिषद की तेरह सीटों पर चुनाव हुआ, जिसमें समाजवादी पार्टी ने अपने किसी भी गठबंधन दल को एक भी सीट नहीं दी है। इसके बाद नाराज गठबंधन दलों ने सपा से किनारा करना शुरू कर दिया। अब इसमें एक रोचक वाक्य सामने आया कि महान दल के गठबंधन तोड़ने से नाराज akhilesh yadav ने केशव देव मौर्य को चुनाव से पहले गिफ्ट की गई फॉर्च्यूनर गाड़ी वापस मांग ली है। बता दें आपको कि बताया जा रहा है महान दल द्वारा गठबंधन तोड़ने से akhilesh yadav बेहद नाराज हैं। केशव देव मौर्य से सपा प्रमुख akhilesh yadav ने फॉर्च्यूनर गाड़ी भी वापस ले ली है। ये फॉर्च्यूनर गाड़ी akhilesh yadav ने चुनाव से पहले महान दल के अध्यक्ष केशव देव मौर्य को गिफ्ट की थी और अब खबर यह आ रही है कि akhilesh yadav ने ये गाड़ी वापस ले ली है। आपको बताते चलें कि महान दल और सपा के बीच नाराजगी की खबरें अब खुलकर सामने आ गई हैं। दो दिन पहले ही महान दल के अध्यक्ष ने गठबंधन से अलग होने का ऐलान किया था। इसकी वजह से स्पष्ट तौर पर सीट नहीं मिलने को माना गया। बताया यह भी जा रहा है कि इसके बाद सपा के कुछ नेताओं ने akhilesh yadav को गिफ्ट की गई गाड़ी वापस मांगने के लिए कहा और अब बताया जा रहा है कि ये गाड़ी केशव देव मौर्य को आसानी से कैंपेन करने के लिए दी गई थी। और खबर राजधानी दिल्ली से है, जहाँ पांडव नगर इलाके में अलग-अलग दिनों में एक ही शव के अलग-अलग हिस्से मिलने से सनसनी फैल गई है। आलम यह है कि खुद दिल्ली पुलिस के लिए यह काफी चुनौतीपूर्ण मामला बन चुका है, क्योंकि ना तो अब तक मृतक की शनाख्त हो पाई है और ना ही कोई सुराग हाथ लगा है, ना ही मानव अंगों को फेंकने वालों का कोई भी सुराग मिला। पुलिस के हाथ सीसीटीवी के चार फुटेज लगे हैं, जिनमें एक महिला और पुरुष नजर आ रहे हैं। एक फुटेज के अंदर ये महिला और पुरुष हाथ में बोरा भी उठाए हुए दिख रहे हैं और यही वजह है कि पुलिस की अब तक की जांच में ये महिला और पुरुष संदिग्ध तौर पर सामने आए। हालाँकि पुलिस अब इनका सुराग तलाशने में लगी है और मानव अंगों के मिलने का सिलसिला एक जून की सुबह से शुरू हुआ। इस जानकारी के मुताबिक ये अंग पांडव नगर थाना इलाके में आने वाले एक मैदान के अंदर मिले हैं, जो चांद सिनेमा के सामने है और त्रिलोकपुरी मेट्रो स्टेशन से सटा हुआ है। एक जून की सुबह लगभग 10 बजे प्लास्टिक के बोरे के अंदर से दो पैर और चार हिस्सों में बरामद किए गए। पुलिस ने जब सीसीटीवी फुटेज खंगाले तो फिर 31 मई और 1 जून के दरमियान की रात लगभग बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर एक महिला और पुरुष मैदान में आते हैं। पुरुष के हाथ में बोरा होता है। इसके बाद 2 जून की सुबह लगभग साढ़े दस बजे दोनों सीसीटीवी फुटेज में नजर आते हैं। पुलिस का यह कहना है कि अब तक इस मैदान में दो पैर, सर और दो बाजू मिले हैं। सर बेहद ठंडा था। आशंका है कि हत्या के बाद शव को काटकर डीप फ्रीजर में रखा गया।
और नुपुर शर्मा के विवादित बयान को लेकर देश के कई हिस्सों में बवाल हो रहा है। शुक्रवार 10 जून को भी कई शहरों में हिंसक प्रदर्शन देखने को मिला, जिनमें पश्चिम बंगाल का हावड़ा भी शामिल है। लेकिन अब हावड़ा में एक बार फिर से हिंसा भड़कने की खबर सामने आई है। यहाँ पुलिस पर भीड़ ने पत्थरबाजी की, जिसके बाद पुलिस की तरफ से भी जवाबी कार्रवाई की गई। पुलिस ने आँसू गैस के गोले दागे और हालात को देखते हुए इंटरनेट सेवा को बंद कर दिया गया है। पश्चिम बंगाल के हावड़ा में कल हुई हिंसा के बाद से ही धारा 144 लागू कर दी गई, लेकिन आज सुबह एक बार फिर से ये भीड़ इकट्ठा हुई और जमकर पत्थरबाजी करना शुरू किया। पुलिस ने मौके पर स्थिति को किसी तरह संभालने की कोशिश की और फिलहाल मौके पर भारी पुलिस बल तैनात है और इलाके में इस वक्त तनावपूर्ण स्थिति बनी हुई है, लेकिन सभी स्थिति से निपटने के लिए पुलिस बल को तैनात कर दिया गया है। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि हिंसा शांत हो गई थी, लेकिन सुबह एक बार फिर से पत्थरबाजी की जाने लगी। उपद्रवी एक बार फिर सड़कों पर नजर आए, जिन्हें रोकने के लिए पुलिस ने ताबड़तोड़ कोशिश की है। आँसू गैस के गोले दागे गए, लेकिन बावजूद इसके पुलिस पर पत्थरबाजी की गई है। और अब रुख करते हैं कानपुर की ओर। कानपुर हिंसा के मामले में पुलिस सख्ती से पेश आ रही है। इसी मामले में गिरफ्तार मुख्य आरोपी हयात जफर हाशमी पर अब पुलिस एक और बड़ा एक्शन लेने की तैयारी में है। पुलिस आरोपियों की संपत्तियों का ब्यौरा जुटा रही है। बताया जा रहा है कि पुलिस ने mastermind Hayat Zafar Hashmi and company की संपत्ति का ब्यौरा जुटाना भी शुरू कर दिया है। इस हिंसा के मामले में मास्टरमाइंड के पीएफआई कनेक्शन खंगाले जा रहे हैं। साथ ही साथ पुलिस जल्द ही mastermind Hayat Zafar Hashmi and company के संपत्ति का पूरा ब्यौरा जुटा लेगी। तो बाद में इसके बवाल के खिलाफ इस मामले में पीएफआई सदस्यों की भी गिरफ्तारी कर सकती है पुलिस। और आधिकारिक सूत्रों की माने तो हयात के पीएफआई कनेक्शन भी सामने आ चुके हैं। इसी मामले में दर्ज की गई एफआईआर की कॉपी पीएफआई सदस्यों और उनके संपर्क के लोगों की कुंडली खंगाली जा रही है। पुलिस अब जल्द ही इस मामले में पूरी जानकारी इकट्ठा करने के बाद एक्शन की तैयारी करेगी। साथ ही आपको ये भी बता दें कि एसआईटी, टीएस और अन्य अफसर हिंसा के मास्टरमाइंड की हर एक जानकारी जुटा रहे हैं। हयात की अब तक चार बैंक खातों में बारे में पूछताछ पुलिस कर चुकी है और जानकारी पुलिस के हाथ में लगी है। परिजनों के अलावा करीबियों और संगठन के खातों का ब्यौरा भी इस वक्त जुटाया जा रहा है। साथ ही आपको बता दें कि हयात एक करीबी बिल्डर पर भी पुलिस ने नजर बनाई हुई है और बता दें कि पुलिस को हयात के मोबाइल रिकॉर्ड से भी काफी डिटेल्स मिले। पुलिस की माने तो उसके मोबाइल पर कुल 141 व्हाट्सएप ग्रुप हैं जिसमें वो जुड़ा हुआ था, जिसमें घटना की पल पल की जानकारी और अपडेट दी जा रही थी। साथ ही साथ वीडियोस के साथ तस्वीरें भी इस ग्रुप में साझा की जा रही थी।
और इस बीच मध्य प्रदेश की ओर रुख करेंगे, जहाँ इंदौर में एक बार फिर से कोरोना ने कहर बरपाया। पिछले कुछ दिनों से कोरोना संक्रमण में कमी जरूर देखी जा रही थी, लेकिन एक बार फिर से जो ताजा आंकड़े सामने आए हैं उसमें स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी बुलेटिन में कोरोना से संक्रमित मरीजों की संख्या ने चिंताएं बढ़ा दी हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के मुताबिक शुक्रवार को इंदौर में कोरोना के उनतीस नए मरीज सामने आए, जबकि कोरोना की तीसरी लहर का असर मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा इंदौर शहर में देखने को मिला था। जनवरी महीने में इंदौर में सभी रिकॉर्ड टूटते हुए 24 घंटे में कोरोना के तीन हजार तीन सौ बहत्तर नए मरीज पाए गए और अब कोरोना की तीसरी लहर लगभग जा चुकी है। ऐसे में संक्रमित मरीजों में कमी आई थी, पर वहीं एक बार फिर से अब कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर 24 घंटे में उनतीस हो गई है और जो कि मार्च महीने के बाद इतनी संख्या में नए मरीज मिले हैं। और शुक्रवार को स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए गए कोरोना बुलेटिन में 24 घंटे में कुल 210 टेस्ट सैंपल में उनतीस मरीज कोरोना पॉजिटिव पाए गए। दूसरी तरफ कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर अब 100 पहुँच गई है। और प्रयागराज में जुम्मे की नमाज के बाद शुक्रवार को हिंसा हो गई। इस मामले में प्रशासन ने सख्त एक्शन लिया है और हिंसा और पत्थरबाजी करने के आरोपियों पर अब तक तीन एफआईआर दर्ज कर ली गई हैं। इन तीन एफआईआर में अब तक कुल 36 लोगों को नामजद बनाया गया। प्रयागराज हिंसा के मामले में पुलिस ने तीन एफआईआर दर्ज कर शुक्रवार की रात को 36 लोगों को नामजद किया है। इस मामले में 1000 अज्ञात लोगों के खिलाफ भी केस दर्ज है और हिंसा के मामले में नामजद ज्यादातर आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। अब तक 50 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया और माना यह जा रहा है कि गिरफ्तार सभी केस में नामजद या फिर शक के आधार पर हिरासत में लिए गए। और पूरी रात इस अभियान के तहत छापेमारी की गई और प्रयागराज में शनिवार को दूसरे दिन माहौल सामान्य देखने को मिला है। तो वहीं जिन इलाकों में पत्थरबाजी और ज्यादा हिंसा हुई थी वहाँ पर पुलिस की ताबड़तोड़ छापेमारी भी की गई। अटाला समेत हिंसाग्रसित इलाकों में जाने वाले रास्ते भी अब बंद हैं और रास्तों को बैरिकेड कर बंद किया गया। इन इलाकों को पुलिस ने लगातार निगरानी बनाई हुई है और लगातार पुलिस यहां पर गश्त भी कर रही है। जोन चार जिलों में प्रयागराज में अतिरिक्त फोर्स मंगाई गई। इसके अलावा कई पीएसी और पैरामिलिट्री फोर्स की कंपनियाँ भी तैनात की गई हैं। बताया जा रहा है कि शुक्रवार को प्रयागराज समेत यूपी के कई शहरों में पत्थरबाजी और हिंसक घटनाएँ हुई थी।
अब बढ़ते अगली खबर की ओर। बीजेपी से निलंबित प्रवक्ता नुपुर शर्मा पर कार्रवाई को लेकर यूपी समेत देश भर में शुक्रवार को प्रदर्शन हुआ। इसको लेकर अब राजनीतिक बयानबाजी भी तेज हो गई है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी सांसद शफीकुर रहमान बर्क का बयान सामने आया, जहां उन्होंने हिंसा की वजह नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी नहीं होना बताया। सपा सांसद ने कहा कि ये लोग अपने तौर पर कर रहे हैं और हर जगह अपने जज्बात के हिसाब से कर रहे हैं। सरकार को ये सोचना चाहिए कि ये क्यों हो रहा है। औरंगाबाद से एआईएमआईएम के सांसद इम्तियाज जलील अली ने भी बयान दिया। उन्होंने नुपुर शर्मा के लिए फांसी की मांग की है। उन्होंने कहा कि अगर नुपुर शर्मा के खिलाफ कार्रवाई जल्द नहीं होती तो ऐसी घटनाएं होती रहेंगी। बता दें कि शुक्रवार को ही जुम्मे की नमाज के बाद नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी को लेकर देश भर में प्रदर्शन हुआ। हालांकि कुछ जगहों पर यह प्रदर्शन हिंसक हो गया और यूपी के प्रयागराज में प्रदर्शन के दौरान खूब पत्थरबाजी हुई। इसके बाद जिले में धारा 144 लागू कर दी गई है। और आपको बताते चलें कि प्रयागराज हिंसा के मामले में पुलिस ने तीन एफआईआर दर्ज की और शुक्रवार रात तक 36 लोगों को नामजद किया गया। हालांकि इस मामले में 1000 अज्ञात लोगों के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है। हिंसा मामले में नामजद ज्यादातर आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है और अब तक 50 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। अब बागपत पहुंचे यूपी के वित्त और संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना ने शुक्रवार को जिला अस्पताल का निरीक्षण किया। यहाँ उन्होंने जो भी खामियां मिली उन्हें दुरुस्त करने के निर्देश दिए। साथ ही साथ अस्पताल में मरीजों से बातचीत करते हुए फीडबैक लिया है। एक मरीज ने इस दौरान अस्पताल से बाहर से दवाइयां लाने की बात पर मंत्री ने नाराजगी जताई और बाद में मंत्री को वो दवाइयां अस्पताल के स्टोर में ही मिली हैं। इस दौरान टूटी कुर्सी पर भी मंत्री नाराज हुए। सुरेश खन्ना ने अधिकारियों के साथ साथ कानून और विकास कार्यों की भी समीक्षा की है। इसके बाद मंत्री ने पत्रकारों से रूबरू होते हुए कहा कि साल 2019 में कश्मीर में धारा 370 हटाने के बाद से वहां के लोग खुद को खुशहाल महसूस कर रहे हैं। कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के नाम पर अलगाववाद फैलाने वाले और फंडिंग करने वालों को जेल भेज दिया गया है। अब वहां पर कानून चलता है, अगर कोई अपराध करेगा तो कानून वहां पर अपना काम करेगा। आज भारत कितना ताकतवर है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि रूस और यूक्रेन के बीच मध्यस्थता कराने के लिए दुनिया की बड़ी बड़ी हस्तियां भारत को आमंत्रित कर रही हैं। रोजगार पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि सरकार रोजगार को भी बढ़ावा दे रही है। अभ्युदय योजना में चयनित जनपद बागपत के डेढ़ सौ बच्चों को बड़े बड़े कंपटीशन की कोचिंग दी जाएगी। वित्त मंत्री ने यहाँ पर कश्मीरी पंडितों पर हुए हमले को लेकर भी कहा कि जैसे ही आवश्यकता हुई वहां पर वैसा ही निर्णय लिया गया। जिन लोगों ने हमले किए और हमलों के आरोपी हैं वो कानपुर से ऊपर, कानून से ऊपर नहीं है और इसीलिए सरकार वो नहीं है और जो किसी भी प्रकार की नरमाई बरते और कानून अपना काम करेगा। उन्होंने सरकार की उपलब्धियां भी इस दौरान गिनाई।
और यूपी में गर्मी के प्रकोप में कोई कमी नहीं आई। ऐसे में इस दौरान प्रदेश में पिछले कई दिनों से लू का प्रकोप जारी है और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने प्रयागराज, कानपुर देहात, आगरा, बांदा, झांसी, फिरोजाबाद, इटावा, औरैया, जालौन, फतेहपुर, चित्रकूट, कौशाम्बी समेत कई ऐसे जिलों में लू चलने की संभावना जताई। साथ ही पूर्वी यूपी के देवरिया, गोरखपुर, कुशीनगर, महाराजगंज, संत कबीरनगर, बस्ती, सिद्धार्थनगर और बलरामपुर समेत कई ऐसे हिस्से हैं जहां पर 13 जनवरी तक आसमान में आंशिक रूप से बादल छाए रहे, लेकिन आपको बता दें कि 13 जून तक यहां पर बादल छाए रहेंगे और बारिश या गरज के साथ बौछार या धूल भरी आंधी चलने की संभावना है। हालांकि इसके अलावा पश्चिमी जिलों में रामपुर, बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी और बदायूं में भी शनिवार को हल्की बारिश के आसार हैं। इस बीच पश्चिम जिलों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा भी चल सकती है। बताया जा रहा है कि मौसम विभाग ने लू चलने के और बारिश के आसार को देखते हुए चेतावनी जारी कर दी है। राज्य के दूसरे हिस्सों में मौसम शुष्क रहेगा। इससे पहले राजधानी लखनऊ में शुक्रवार को अधिकतम तापमान 42 डिग्री दर्ज किया गया। और इसी के साथ ही फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। आप बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.